सापेक्षतावाद का सिद्धांत, Theory Of Relativity और प्रकाश के गुणधर्म, इस विषय पर चर्चा करने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। तो बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। सापेक्षतावाद का सिद्धांत, Theory Of Relativity और प्रकाश के गुणधर्म, प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट। प्रकाश ऊर्जा का ही एक रूप है। प्रकाश का व्यवहार थोड़ा विचित्र है। न्यूटन के कार्पस्कुलर हाइपोथेसिस, कार्पस्कुलर अवधारणा के अनुसार प्रकाश छोटे छोटे कण, प्रकाश के छोटे छोटे कण, जिसे कहा न्यूटन ने कार्पस्कुल नाम दिया था। प्रकाश इन्हीं छोटे छोटे कण, जिसको कार्पस्कुल कहते हैं, से बना होता है। न्यूटन का यह मानना प्रकाश के परावर्तन रिफ्लेक्शन के कारण था, क्योंकि प्रकाश एक सरल रेखा में परावर्तित होता है और यह प्रकाश के छोटे कणों से बने होने पर ही संभव है। केवल कण ही एक सरल रेखा में गति कर सकता है। लेकिन उसी समय हाइजेनबर्ग और थॉमस यंग के अनुसार प्रकाश तरंगों से बना होता है। हाइजेन और यंग का सिद्धांत प्रकाश की अपवर्तन रिफ्रैक्शन पर आधारित था, क्योंकि माध्यम में परिवर्तन होने पर प्रकाश की गति में परिवर्तन आ जाता था। माध्यम में परिवर्तन होने पर प्रकाश की गति में भी परिवर्तन आ जाता था। यह प्रकाश के तरंग व्यवहार से ही संभव था। न्यूटन के कार्पस्कुलर अवधारणा के ताबूत में अंतिम कील मैक्सवेल ने ठोक दी थी। उनके चार सरल समीकरण ने सिद्ध कर दिया कि प्रकाश विद्युत चुम्बकीय क्षेत्र इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की स्वयं प्रवाहित तरंग सेल्फ प्रोपोगेटिंग वेव मात्र है। इन समीकरणों से प्रकाश की गति की सटीक गणना भी हो गई थी। लेकिन 20वीं शताब्दी में photo electric effect, photo electric प्रभाव की खोज ने प्रकाश के कणों के बने होने के सिद्धांत में एक नई जान डाल दी। इन दोनों में क्या सही है? प्रकाश क्या प्रकाश कण है या एक तरंग? आज हम जानते हैं कि ये दोनों सिद्धांत सही है। प्रकाश दोहरा व्यवहार रखता है, वह एक ही समय में कण और तरंग दोनों गुणधर्म रखता है। प्रकाश के कण व्यवहार में उसे फोटॉन कहा जाता है और उनके तरंग व्यवहार में उसे विद्युत चुम्बकीय विकिरण कहा जाता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कहा जाता है। फोटॉन, अब फोटॉन पर चर्चा करते हैं। फोटॉन क्या होता है? फोटॉन किसी परमाणु द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा है। फोटॉन किसी परमाणु द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा है जिसे हम प्रकाश के रूप में देखते हैं। किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से बने नाभिक की कक्षा में परिक्रमा करते हैं।
इन इलेक्ट्रॉनों की नाभिक के आसपास एकाधिक ऊर्जा अवस्थाओं की कक्षा होती है। किसी विशिष्ट ऊर्जा अवस्था वाली कक्षा में इलेक्ट्रॉन के पास तुल्य विशिष्ट ऊर्जा होती है। जब भी कोई परमाणु कुछ ऊर्जा प्राप्त करता है तब उसके इलेक्ट्रॉन जो नाभिक के पास कम ऊर्जा वाली अवस्था में होते हैं, कूद कर नाभिक से दूर अधिक ऊर्जा वाली कक्षा में चले जाते हैं। इस अवस्था में परमाणु को उत्तेजित अवस्था एक्साइटेड स्टेट में माना जाता है। परमाणु को इस समय एक्साइटेड स्टेट में कहा जाता है जब कोई इलेक्ट्रॉन निचली कक्षा से कूदकर उच्च ऊर्जा स्तर वाली कक्षा में चला जाता है तो इसको बोलते हैं उत्तेजित अवस्था। और यह एक अस्थायी अवस्था होती है। प्राकृतिक रूप से परमाणु अपनी कम ऊर्जा वाली अवस्था में आने का प्रयास करता है। इलेक्ट्रॉन अपनी ऊर्जा को एक पैकेट के रूप में उत्सर्जित कर अपनी कम ऊर्जा वाली अवस्था में चला जाता है। इसी ऊर्जा के पैकेट को फोटॉन कहते हैं। यह उत्सर्जित ऊर्जा इलेक्ट्रॉन की उन कक्षाओं की ऊर्जाओं के अंतर के तुल्य ही होता है। इसी उत्सर्जित ऊर्जा या फोटॉन को हम प्रकाश के रूप में महसूस करते हैं। विकिरण तरंग के रूप में होता है और प्रकाश विकिरण के रूप में होता है। किसी दोलन करते आवेश द्वारा उत्पन्न ऊर्जा को प्रकाशीय विकिरण कहा जाता है। यह आवेश दोलन करते हुए विद्युत क्षेत्र तथा एक चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्पन्न होता है, इसलिए प्रकाश को विद्युत चुंबकीय विकिरण कहते हैं। ध्यान दें, यह दोनों क्षेत्र एक दूसरे के लंबवत दोलन कर रहे होते हैं और प्रकाश विद्युत चुंबकीय विकिरण के कई प्रकारों में से एक प्रकार मात्र है। इन सभी प्रकारों को विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम पर विद्युत क्षेत्र के दोलन करने की आवृत्ति के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। हमारे द्वारा दृश्य प्रकाश की आवृत्ति विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का एक नन्हा सा भाग है, जिसकी एक ओर बैगनी अधिकतम आवृत्ति और दूसरी ओर लाल रंग न्यूनतम आवृत्ति का प्रकाश होता है। बैगनी प्रकाश की आवृत्ति अधिक होती है, अर्थात उसकी ऊर्जा अधिक होती है। यदि आप विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम को देखें तो पाएंगे कि गामा किरण सबसे ज़्यादा ऊर्जा वाली किरण होती है। गामा किरण सबसे ज़्यादा ऊर्जा वाली किरण होती है। कोई आश्चर्य नहीं कि गामा किरणें अधिकतर पदार्थों को भेद देती है। ये किरणें इतनी ज़्यादा ऊर्जा रखती हैं कि वे आपको जैविक रूप से प्रभाव डाल सकती हैं। आपके डीएनए को प्रभावित कर कैंसर उत्पन्न करने की क्षमता रखती है। गामा किरणें इन विद्युत चुम्बकीय विकिरण में ऊर्जा की मात्रा विकिरण की आवृत्ति पर निर्भर करती है। दृश्य विद्युत चुम्बकीय विकिरण जिसे हम प्रकाश कहते हैं, उसे भी हम भिन्न भिन्न आवृत्तियों के आधार पर अलग अलग कर सकते हैं, जिसमें हम हर आवृत्ति से संबंधित एक प्रकाश रंग होता है। अब हम प्रकाश के गुणधर्म पर चर्चा करते हैं। जब प्रकाश अंतरिक्ष में यात्रा करता है तब वह कई प्रकार के माध्यमों से गुजरता है। हम प्रकाश के परावर्तन रिफ्लेक्शन से भली भांति परिचित हैं, क्योंकि हमने किसी चमकीली सरल सतह जैसे दर्पण द्वारा प्रकाश का परावर्तन को देखा है। यह प्रकाश का किसी विशेष पदार्थ से किया गया विशेष व्यवहार है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है, उसकी किरणें मुड़ जाती हैं, उसे हम अपवर्तन कहते हैं। यदि कोई प्रकाश के मार्ग में कोई माध्यम प्रकाश की भिन्न भिन्न आवृत्तियों को भिन्न भिन्न तरीके से मोड़ दे तो हम प्रकाश के घटक रंगों को देख सकते हैं। उदाहरण के लिए, वातावरण में उपस्थित पानी की बूंदें सूर्य प्रकाश से इंद्रधनुष का निर्माण करती हैं। पानी की यह बूंदें सूर्य प्रकाश की भिन्न भिन्न आवृत्तियों को भिन्न भिन्न तरीके से मोड़ती है, जिससे हर रंग का प्रकाश अलग अलग हो जाता है और हमें प्रकाश के वर्ण क्रम से सुंदर रंग दिखाई देता है। कांच का प्रिज्म भी यही कार्य करता है। प्रिज्म पर जब एक विशिष्ट कोण पर प्रकाश डाला जाता है, प्रकाश अपवर्तित मुड़ता है और हर आवृत्ति अलग अलग कोण से मुड़ती है, जिससे हमें अलग अलग रंग दिखाई देता है। यह प्रभाव प्रिज्म की आकार और प्रकाश के कोण से उत्पन्न होता है। वायु से प्रिज्म में प्रवेश करता है तब उसकी गति कम हो जाती है। जब प्रकाश तरंग का निचला भाग प्रिज्म में प्रवेश करता है तो वह धीमा हो जाता है, जबकि प्रकाश तरंग का ऊपरी भाग जो अभी भी वायु में है नीचे भाग से अधिक गति से यात्रा कर रहा है। प्रकाश तरंग के ऊपरी और निचले भाग की गति में इस अंतर के कारण प्रकाश तरंग मुड़ जाती है। इसी तरह से जब प्रकाश तरंग प्रिज्म से बाहर जाती है, तरंग का ऊपरी भाग पहले बाहर आता है और उसकी गति निचले भाग से ज़्यादा होती है, जो कि अभी भी प्रिज्म के अंदर है। गति में इस अंतर से तरंग में और अधिक मोड़ आ जाता है। किसी स्केट बोर्ड पर कोई खिलाड़ी जब किसी सपाट सतह से घास की सतह पर आता है तब खिलाड़ी सामने झुक जाता है, क्योंकि स्केट की गति कम हो गई है, लेकिन उसका शरीर भी पुरानी गति पर है। इसी तरह का व्यवहार प्रकाश भी कर रहा है। जब वह एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो वह मुड़ जाता है। स्केट बोर्ड और खिलाड़ी घास की सतह तक आने से पहले एक ही गति पर है। अचानक स्केटबोर्ड घास की सतह पर आ गया और स्केटबोर्ड खिलाड़ी की तुलना में गति धीमा हो गई, जिससे खिलाड़ी सामने झुक जाता है। हम प्रकाश की संरचना के बारे में कुछ जानते हैं। अब हम प्रकाश गति समझने का प्रयास करते हैं। प्रकाश विद्युत चुंबकीय विकिरण है। प्रकाश इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है। इसलिए प्रकाश गति को विद्युत चुंबकीय विकिरण की गति के रूप में समझना ज़्यादा आसान है। वास्तविकता में प्रकाश गति सूचना की गति है। कोई घटना घटित हुई है या नहीं, इसका पता हमें उस घटना की सूचना मिलने पर ही होता है। यह सूचना हमें उस घटना से उत्पन्न रेडियो संकेत, रेडियो सिग्नल, प्रकाश द्वारा प्राप्त विद्युत चुंबकीय विकिरण से में निहित होती है। कोई भी घटना काल अंतराल से उत्पन्न एक संयोग है और किसी भी घटना की सूचना किसी विकिरण के रूप में उत्सर्जित होती है। निर्वात वैक्यूम में इस सूचना का प्रवाह 3 × 10⁸ की गति से होती है। मतलब जिस गति से प्रकाश चलता है उसी गति से सूचना का प्रवाह होता है। एक लंबी रेलगाड़ी का चलना आरंभ करती है। मान लो एक लंबी रेलगाड़ी जब चलना आरंभ करती है तो अंतिम डिब्बा इंजन से साथ उसी समय एक साथ चलना प्रारंभ नहीं करता है। सबसे पहले इंजन चलता है, उसके बाद इंजन से सटा डिब्बा, उसके बाद दूसरा डिब्बा, क्रमशः अंत में आखिरी डिब्बा चलता है। इंजन से आखिरी डिब्बे तक गति के प्रवाह में विलंब होता है। इंजन से चलने की सूचना आखिरी डिब्बे तक कुछ विलंब से पहुंचती है। यह विलंब विशेष सापेक्षतावाद सूचना की स्थानांतरण के जैसे ही है, लेकिन विशेष सापेक्षतावाद में सूचना की गति की एक अधिकतम सीमा है, जिसको हम कहते हैं प्रकाश गति। कोई भी सूचना इस गति से ज़्यादा तेज नहीं जा सकती। आप रेल के इस उदाहरण को कितना भी विस्तृत कर ले, लेकिन किसी भी तरह से इंजन के चलने की सूचना आप आखिरी डिब्बे तक प्रकाश गति से तेज नहीं पहुंचा सकती। प्रकाश गति पर हम इतना जोर क्यों दे रहे हैं? क्योंकि यह विशेष गति है जो हमें आने वाली वीडियो में बताएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।